हेलो, कौशिक किचन में आज बन रही है स्पेशल करवा चौथ व्रत थाली। आपने करवा चौथ व्रत में अनेक तरह के व्यंजन खाए होंगे, लेकिन मैं आज आपको करवा चौथ व्रत थाली बनाना सिखाऊँगी, जिसे आप एक बार बनाओगे तो बार बार बनाने का मन करेगा। अगर आपको करवा चौथ व्रत या किसी भी व्रत से रिलेटेड वीडियो चाहिए तो मैंने आई बटन पर प्लेलिस्ट का लिंक दे दिया है, आप चाहें तो जाकर देख सकते हो। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ऑन करें। वीडियो शुरू होने से पहले जो हमारे चैनल पर कॉन्टेस्ट चल रहा था उसका रिजल्ट अगली वीडियो में दे देंगे। अगर आपको पार्टिसिपेट नहीं किया है तो हमारी इस करवा चौथ व्रत थाली की वीडियो को लाइक करें और कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ऑन करें, जिसे आप कॉन्टेस्ट में हिस्सा ले लेंगे। इससे आपको मिलेगा दीपावली स्पेशल गिफ्ट जीतने का मौका। तो हमारे चैनल को ज़रूर करें सब्सक्राइब। तो चलिए स्पेशल कढ़ी चावल की वीडियो बनाना शुरू करते हैं। हमने चावल को एक घंटे के लिए भिगोकर रख लिया था। एक भगोने के अंदर पानी रखकर इसके अंदर चावल डाल देंगे। अब हमने कढ़ी बनाने के लिए एक कटोरा छाछ ले ली है। अब हम इसके अंदर लगभग एक कटोरी बेसन डाल लेंगे। अब हम इसके अंदर एक चम्मच हल्दी और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। अब हम कढ़ी की पकौड़ा बनाने के लिए एक कटोरी बेसन ले लेंगे और उसके अंदर एक चम्मच मिर्च और एक चम्मच हल्दी और स्वाद अनुसार नमक डालकर पानी से मिलाकर अच्छी तरह से पेस्ट बना लेंगे। अब हम इसके अंदर थोड़ा सा मीठा सोडा डालकर अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे। अब आप देख सकते हो हमारी कढ़ी पकौड़े का बैटर तैयार हो चुका है। अब हम मिर्च की पकौड़ी बनाने के लिए मिर्च में कुछ इस तरीके से चीरा लगा देंगे। अब आप देख सकते हो हमने सारी मिर्चों के अंदर चीरा लगा लिया है। अब हम इन मिर्चों के अंदर कुछ इस तरीके से अपना पेस्ट भर लेंगे और कढ़ाई के अंदर तलने के लिए डाल देंगे। अब आप देख सकते हो हमारे दो से तीन मिनट के बाद मिर्च की पकौड़ियाँ तैयार हो चुकी हैं। अब आप देख सकते हो हमने इस बैटर से कुछ इस तरीके से पकौड़े तल लिए हैं। अब आप देख सकते हो हमारे पकौड़े भी तलकर तैयार हो चुके हैं। अब आप देख सकते हो इतने हमने कढ़ी के पकौड़ा बनाए तो इतने हमारे चावल भी पककर तैयार हो चुके हैं।
अब हम कढ़ी बनाने के लिए तेल के अंदर थोड़ी मेथी डाल देंगे। मेथी पक जाने के बाद हम इसके अंदर लाल मिर्च और थोड़ा हींग भी डाल देंगे। मिर्च तल जाने के बाद हम कढ़ी का बैटर कढ़ाई के अंदर डाल देंगे और उबाल आ जाने तक हम इसे चलाते रहेंगे ताकि ये फटे ना। और अब हम इसके अंदर स्वाद अनुसार नमक भी डाल देंगे। अब हमारी कढ़ी के अंदर उबाल आ चुका है। अब इसके अंदर सारी पकौड़ियाँ डाल देंगे। अब आप देख सकते हो हमारी कढ़ी बनकर तैयार है, इसमें खदका आ चुका है। अब हम कचौरी बनाने के लिए दो उबले आलू को अच्छी तरह से कद्दूकस कर लेंगे। आलू कद्दूकस करने के बाद हम इसके अंदर एक कटोरी मक्का का आटा डाल लेंगे। अब हम इसके अंदर थोड़ी सी राई और मिर्च क्रश कर कर डाल देंगे। अब हम इसके अंदर कटी हरी मिर्च, लाल मिर्च और स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिलाकर इसके अंदर पानी डालकर अच्छी तरह से मिलाकर डो तैयार कर लेंगे। देख सकते हो हमारा डो बनकर तैयार हो चुका है।